का पहला महा उपाय क्या है अब ये जान लीजिए। क्या धन लाभ पाना चाहते हैं? शुक्रवार को 100 ग्राम चावल लें, ध्यान रखें चावल टूटे हुए ना हो। लाल रौली में थोड़ा सा पानी मिलाकर मिक्स करें और घोल बना लें, एक पेस्ट टाइप बना लें। इस रौली के घोल में ये चावल रख दें। अब चावल लाल रंग में रंग जाएंगे तो चावल निकाल लें और रौली का घोल गिरा दें। ये चावल मंदिर जाकर लक्ष्मी जी को चढ़ाने हैं, फिर इन्हें वापस ले आएं। कुछ चावल अपने घर के लॉकर या तिजोरी या सेफ में रख लें और बाकी चावल पानी में बहा दें। आज का दूसरा महा उपाय क्या है ये जानते हैं। क्या नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं? बाजार से सुरमे की एक शीशी खरीदें, उसे किसी छोटी सी लकड़ी आप ले लें, इसकी किसी सुनसान जगह में ज़मीन में खोदकर गाड़ दें। ध्यान रहे जिस लकड़ी से आप ज़मीन खोदेंगे उसे वापस ना लाएं, वहीं छोड़ दें। आज का तीसरा महा उपाय क्या है अब ये जानेंगे। क्या कारोबार में बढ़ोतरी नहीं हो रही है? दुकान में ग्राहक नहीं आ रहे हैं? किसी शुभ दिन सुबह नहाकर नए कपड़े पहने, घर के मंदिर में पीपल के पेड़ के तीन पत्ते ऑफर करें। ओम श्रीम श्रीम व्यापार वृद्धि ओम। इसके बाद पीपल के पत्तों पर पीले रंग के फूल रखें, प्रार्थना करें। अगले दिन पत्ते और फूल पानी के पास छोड़ दें, दुकान और बिजनेस में वृद्धि होने लगेगी। को आज का चौथा महा उपाय बताते हैं। क्या रुपए पैसे का लाभ नहीं हो रहा है? ऐसे में जितना संभव हो सके बंदरों को गुड़ और चने खिलाएं। ऐसा करने से हनुमान जी प्रसन्न होते हैं, क्योंकि खुद हनुमान जी को वानर रूप में पूजा जाता है। धन लाभ होने लगेगा। काम में सफलता चाहते हैं आप? मंदिर जाकर हनुमान जी को एक नींबू चार लौंग चढ़ाएं, फिर हनुमान चालीसा का पाठ करें या हनुमान जी के मंत्र जपें, ओम हम हनुमते नमः। देखिए आपके काम कैसे सुलझेंगे। कल हम बात करेंगे माँ लक्ष्मी के स्पेशल मंत्र की, जिसको।